पूजा सिंगल इन दिनों जार्खन समेट पूरे देश में चर्चा का विशे बनी हुई है कैशकान के आरोप में एडी के निशाने पर आने वाली महला अधिकारी को लेकर हर कोई ये जानना चाहता है कि वो कहां से हैं और उनका बेक्ग्राउंड क्या है आपको बताते चलें कि पूजा सिंगल का जन 7 जुलाई 1978 को उत्राखंड के देहरादून में हुआ था पूजा सिंगल का परिवार एक मध्यवर गये हिंदू परिवार था पूजा के पिताजी का नाम कामेश्वर जहा था जानकारी के लिए ये भी बताते चलें कि पूजा के पिताजी ड्यूटी के दोरां अंग देश के लिए श्रहीद हो गए थे पूजा की माताजी एक ग्रहनी है अगर पूजा के परिवार के बाकी सदस्यों की बात करें तो उनके घर में एक छोटा भाई भी है वैसे पूजा पच्पल से ही एक IAS ओफिसर बनने का सपना देखती थी वो पढ़ने में बहुत महनती और मेधावी चात्र थी उनके परिवार के लोगों को और उनके शिक्षकों को ये लगता था कि पूजा बड़ी होकर उनका नाम ज़रूर रोशन करने वाली है फिलहाल 21 साल 7 दिन के उम्र में IAS ओफिसर बनकर उन्होंने वाकई जो कर दिखाया वो किसी बड़ी उप्लब्धी से कम नहीं था लेकिन इन दिनों वो जिस वजह से चर्चा में बनी हुई है वो वजह बेहद शर्मनाख है अब ऐसे में फूजा पर लगे या आरोफ गलत साबित होते हैं या फिर सही इस जानने के लिए आप इंतिजार कीजिए हमारे चैनल पर लगातार आ रही अपडेट्स का